हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है मेरे इस चैनल Shekhar Computer Solution में। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि विंडोज़ 10 Computer और लैपटॉप के स्पीड फास्ट कैसे कर सकते हैं। यदि आपके पास कोई भी विंडोज़ Computer या लैपटॉप है और वो बहुत ही स्लो काम कर रहा है, तो आज हम जितने भी Tips इस वीडियो में शेयर करेंगे उन सभी स्टेप को फॉलो करके अपने कंप्यूटर को पहले से ज़्यादा फास्ट कर सकते हैं। कंप्यूटर बहुत सी कारणों से स्लो हो सकता है। यदि आप एंटीवायरस नहीं यूज करते हैं तो आपके पीसी में वायरस की वजह से भी स्लो हो सकता है। कभी कभी सिस्टम कॉन्फ़िगर की वजह से भी स्लो हो सकता है। यदि जैसे कि आपके कंप्यूटर पर सिर्फ 3 GB RAM है या 2 GB RAM है, लेकिन आपने उसी पीसी पर बहुत सारे फालतू के सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रखे हैं, इसी कारण से भी पीसी स्लो हो सकता है। तो चलिए जानते हैं यदि पीसी स्लो हो जाए तो उनका स्पीड नए कंप्यूटर जैसा कैसे फास्ट किया जा सकता है। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले पहला स्टेप है वो हम फॉलो करेंगे सी ड्राइव को क्लीन करना। उसके लिए विंडो के साथ आर प्रेस करेंगे और यहाँ पे एक कमांड टाइप करेंगे क्लीन MGR, enter press करेंगे। जैसा कि ये सी ड्राइव आ गया आपके सामने। यदि आप अपने कंप्यूटर को फास्ट करना चाहते हो तो सी ड्राइव को क्लीन रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि सभी सॉफ्टवेयर जो है सी ड्राइव में इंस्टॉल होते हैं, इसको क्लीन करते हैं। उसके बाद यहाँ पे ओके प्रेस करेंगे। ये सभी जो टिक्स हैं, मैंने टिक्स पहले से लगा रखा है, अगर आपने नहीं लगा रखा तो ये
सभी पे टिक लगा लें।
Download program file, temporary internet files, recycle bin, temporary files and thumbnail, ये सभी चेक कर दें। उसके बाद ओके प्रेस करें और डिलीट फाइल करके आएगा, उस पर ओके कर दें। तो ये कुछ सेकंड का टाइम लेगा। तो ये हमारा क्लीन हो गया, पहले नंबर का स्टेप फॉलो हो गया। उसके बाद दूसरा जो होता है हमारा अनवांटेड प्रोग्राम को स्टॉप करें। अनवांटेड प्रोग्राम को स्टॉप करके आप अपने कंप्यूटर लैपटॉप के स्पीड बढ़ा सकते हो। आप जब भी अपने कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तब कुछ सॉफ्टवेयर और ऑटो स्टार्ट हो जाते हैं, उसके वजह से कंप्यूटर बहुत स्लो काम करने लगता है। यदि आप उन सभी सॉफ्टवेयर को अनचेक या स्टॉप कर देते हैं तो आपके कंप्यूटर पहले से ज़्यादा फास्ट काम करेगा। तो इसके लिए सबसे पहले अपने एक कमांड टाइप करना पड़ेगा। विंडो के साथ आर प्रेस करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे msconfig। इतना प्रेस करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे, कुछ इस प्रकार का आ जाएगा। उसके बाद यहाँ हम चले जाएंगे स्टार्टअप, उसके बाद ओपन डेस्क टास्क मैनेजर, इस प्रकार का कुछ आ जाएगा इंटरफेस। उसके बाद यहाँ पे हम कुछ इनेबल है जिसे डिसेबल करेंगे। तो सबसे पहले हम स्काइप को डिसेबल कर देते हैं, जो कि हम यूज नहीं करते। कोटाना, इसे भी हम डिसेबल कर देंगे। उसके बाद ये प्रोग्राम डिसेबल, इस पर राइट क्लिक करके भी हम उसे डिसेबल कर सकते हैं। और हम एक ये जो है इसे भी डिसेबल कर देते हैं। तो ये हमारे सभी जो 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 फालतू के हैं उसे हम डिसेबल कर चुके हैं। उसको आप इसको कर देते हैं क्लोज। उसके बाद नेक्स्ट जो आता है वो है हमारा टेम्प्रोरी फाइल को रिमूव करें। जब हम कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं तब कुछ अनवांटेड फाइल हमारे पीसी में खुद ब खुद सेव हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे कंप्यूटर बहुत ही स्लो काम करना शुरू कर देता है। जैसे कि टेम्प्रोरी फाइल को आप अपने पहले पीसी पहले से थोड़ा बहुत फास्ट काम करेगा। तो चलते हैं, इसके लिए आप विंडो के साथ आर प्रेस करेंगे, रन कमांड ओपन हो जाएगा। रन कमांड ओपन होने के बाद यहाँ पे टाइप करेंगे %TEMP और फिर एक बार %साइन और ओके। इतना प्रेस करने के बाद यहाँ पे जितने भी टेम्प्रोरी फाइल सेव होंगे वो आ जाएंगे आपके पास। उसके बाद कंट्रोल ए करके इसे पूरा सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद इसे डिलीट कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो है हमारा disk cleanup. Computer को हमेशा फास्ट रखने के लिए डिस्क क्लीनअप का इस्तेमाल हमेशा करते रहना चाहिए। जब आप बहुत टाइम से कंप्यूटर का इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो हमारे कंप्यूटर में डिस्क क्लीनअप करना चाहिए, जिससे आपके पीसी पर जितने भी जंक फाइल्स होते हैं वो सभी डिलीट हो जाएंगे और पीसी पहले से ज़्यादा फास्ट काम करेगा। इसके लिए हमें सबसे पहले फाइल एक्सप्लोरर ओपन कर लेंगे। उसके बाद जिस भी ड्राइव को क्लीन करना है, जैसे हमें सी ड्राइव या डी ड्राइव, किसी भी ड्राइव को क्लीन करना है उस पर राइट क्लिक करेंगे। जैसे मैं डी ड्राइव सेलेक्ट किया है, उसके बाद इस प्रॉपर्टीज़ पे आ जाएंगे। प्रॉपर्टीज़ पे आने के बाद जैसे कि यहाँ पे डिस्क क्लीनअप का साइन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ओके कर देंगे और उसके बाद डिलीट फाइल्स, तो ये हो गया। या हम सी ड्राइव पे राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, यहाँ डिस्क क्लीनअप लिखा है, इस पे जाएंगे, उसके बाद ओके कर देंगे, तो ये हो गया। उसके बाद नेक्स्ट जो है एरर चेकिंग करें। एरर के वजह से भी कंप्यूटर स्लो काम करता है, इसलिए हमेशा कंप्यूटर ड्राइव को एरर चेकिंग करने चाहिए। एरर चेकिंग करने के लिए किसी भी एक्स्ट्रा सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसके लिए हमें सबसे पहले my computer open कर लेना पड़ेगा। जैसे कि मैं यहाँ से ओपन कर रखा था, तो हम इसे ओपन कर लेते हैं दोबारा। उसके बाद जिस भी ड्राइव की चेकिंग एरर करना चाहते हैं उस पर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज़ पे आ जाएंगे, प्रॉपर्टीज़ पे आएंगे। उसके बाद टूल्स के बाद यहाँ जो है आप चेक का साइन जो देख रहे हैं उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद स्कैन ड्राइव आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। तो कुछ कुछ टाइम बाद इसमें अगर कुछ भी एरर होगा तो आपके सामने शो करेगा।
अनवांटेड प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करें। अनवांटेड प्रोग्राम का मतलब जिस सॉफ्टवेयर के आपके Computer में कोई काम नहीं है उन सभी सॉफ्टवेयर को पीसी से अनइंस्टॉल कीजिए। यदि आपके Computer रैम में 2 या 3 GB है, आपके उसी पीसी पर बहुत सारे फालतू के सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रखा है तो आपका पीसी जो है स्लो काम करेगा। इसलिए उन सभी सॉफ्टवेयर को जो आप यूज नहीं करते हैं उस सभी सॉफ्टवेयर को रिमूव कर दें, अनइंस्टॉल कर दें। उसके लिए आप अपने एक रन कमांड टाइप करेंगे appwiz.cpl, इतना टाइप करके एंटर प्रेस करेंगे, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। या इसे दूसरी प्रकार से भी हम जा सकते हैं, जैसे इस पर राइट क्लिक करेंगे और ऐप एंड फीचर्स में जाएंगे और यहाँ से आप यहाँ से भी अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसको अगर अनइंस्टॉल करना है तो यहाँ पे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं इसे अनइंस्टॉल कर देता हूँ। जितने भी आपके सॉफ्टवेयर जिसे आप यूज नहीं करते हैं तो उसे आप अनइंस्टॉल कर दीजिए। तो मैं इसे भी अनइंस्टॉल कर देता हूँ। ओके, उसके बाद ऐसा करके आप जितने भी आपके फालतू के सॉफ्टवेयर जो हैं उसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये अनइंस्टॉल हो चुका है। अगर इन सब से भी आपके Computer में कोई भी परिवर्तन या आपका पीसी फिर भी स्लो काम करता है, ये हमारा लास्ट Tricks है जो कि अगर आपके Computer या पीसी पर अप्लाई करेंगे तो रैम इंक्रीज करें। Computer स्लो होता है रैम के लिए। यदि आपके Computer या लैपटॉप रैम सिस्टम के हिसाब से बहुत ही कम है तो आप ज़रूर अपने रैम को इंक्रीज करें। या मतलब आप अगर आपके Computer या पीसी में 2 GB RAM है तो उसे 4 GB बढ़वा सकते हैं और 4 GB है तो 6-8 GB करवा सकते हैं। दो दो का 2 ले लें या 4 का 1 ले लें। तो इस प्रकार आप अपने Computer का रैम या लैपटॉप का रैम बढ़वा सकते हैं, जिससे आपकी Computer को और इम्प्रूवमेंट मिलेगी। जाहिर सी बात है, अगर रैम इंक्रीज होगा तो आपके पीसी की स्पीड भी फास्ट होगी। तो दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगे, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।